अभ्यास बारह। मुझे इस बात का हर्ष है कि भारत में हर राज्य में स्वाधीनता सेनानियों की सेवाओं की प्रशंसा की गई है और उनको उचित सम्मान दिया गया है। किंतु मुझे इस बात से निराशा हुई है कि व्यक्ति हरिजन और आदिवासी क्षेत्रों में अभी भी ऐसे पड़े हैं जिन्होंने देश की सेवा की है। यद्यपि वे लोग जेल में नहीं गए तथापि उनकी सेवाओं से देश को बड़ा भारी लाभ हुआ है, परंतु उनको अभी तक किसी भी रूप में सहायता नहीं मिल सकी है। मैं समझता हूँ कि और मुझे इस बात की चिंता है कि ऐसे लोगों की भी उदारतापूर्वक सहायता करनी चाहिए थी जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं और स्वाधीनता के बाद और उससे पहले भी जिन्होंने देश की अनेक प्रकार की सेवा की है। दुनिया के अन्य देशों में अपनी भाषा के प्रति बड़ा प्रेम है। मानव का जीवन में भाषा के अलावा अन्य मामलों में भी एक दूसरे के साथ गहरा संबंध होता है। भाषा के अलावा अन्य मामलों में भी उन देशों में अन्य देशों के मुकाबले में ज़्यादा एकता है। सरकार की तरफ़ से सभी लोग निश्चित हैं। वे कहते हैं कि हमारी तरफ़ से हो या आपकी तरफ़ से हो, इनकी तरफ़ से हो या उनकी तरफ़ से हो, चारों तरफ़ से हो, जिनकी तरफ़ से हो भी यह प्रस्ताव आता है, सरकार की तरफ़ से उसमें कभी बाधा नहीं डाली जानी चाहिए। चारों ओर से हर्ष के साथ उसका समर्थन किया जाता है। उन विषयों में जिनके बारे में उनको पर्याप्त जानकारी नहीं है, उनमें से कुछ लोग भले ही सहमति व्यक्त न करें, लेकिन उनमें से अधिकतर लोग उसके लिए अपना समर्थन व्यक्त करेंगे। अन्य बातों के अलावा उन सभी लोगों ने यह भी हृदय से स्वीकार किया है कि दूसरे देशों में जो कुछ होता है उससे हमें सरोकार नहीं है। देश का हित सर्वोपरि होना चाहिए। दूसरा विषय कोई भी हो, उस पर हम पूरी तरह से विचार कर सकते हैं। देश के जो भी नागरिक हों, उनकी ओर से सदा अन्य बातों के अलावा इस बात का प्रयास किया जाना चाहिए कि वे देश का हित सदा ध्यान में रखें। सरकार की तरफ़ से भी यह प्रयास होना चाहिए कि अन्य लोगों के साथ साथ सरकारी कर्मचारी भी इसी बात का ख्याल रखें कि राष्ट्रीय संपत्ति का दुरुपयोग न हो और देश का हित सर्वोपरि हो। सरकार की तरफ़ से ऐसे लोगों पर कड़ी निगाह रखी जानी चाहिए जिनकी तरफ़ से तोड़ फोड़ की कार्रवाइयों को बढ़ावा मिलता है।
स्वतंत्रता के बाद देश के नवनिर्माण में स्त्रियों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। हमारे देश की संविधान सभा की सदस्य भी स्त्रियाँ रह चुकी हैं। राजनीति के क्षेत्र में स्त्रियों ने असाधारण सफलता प्राप्त की है। आज भी अनेक प्रांतों में विधायकों के रूप में एवं सांसदों के रूप में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। भारत जैसे विशाल देश ने एक सुयोग्य एवं कर्मठ स्त्री के नेतृत्व में भारी प्रगति की है।